नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल में। मैं आज आपके लिए एक अच्छी कंपैरिजन की वीडियो लेके आया हूँ। ये सभी C28 है दोस्तों। मैंने आपको, अगर आपने मेरा Ykc और अदनान अली में कंपैरिजन नहीं देखा तो आप देख लीजिएगा, ठीक है दोस्तों। अब बात करते हैं इनकी मांझों की, ठीक है दोस्तों। ये है मांझा C28 Naeem का, ये मुरादाबाद के मेकर है दोस्तों। आपको मैं दिखा देता हूँ, ये देखें, इनका नंबर भी है nine six nine zero eight zero three eight nine one, ठीक है दोस्तों। ये भी C28 है और इसकी धार अदनान अली से और Ykc से दोनों से तेज़ है, ठीक है दोस्तों। इसकी धार इसकी, ठीक है। अदनान अली का रेट और इसके रेट में दिनांत का अंतर है। Ykc का तो आपको सब लोगों को पता ही है कितने ज़्यादा रेट है इनके तो, ठीक है। और दोस्तों आप कोई भी मांझा ले तो कम से कम उसको छः महीने ज़रूर रखें या दो तीन महीने तो ज़रूर रखें नए मांझे को बनवाते समय, नहीं तो अगर वो आप केमिकल की डोर बनवाओगे तो आपको पता है वो तुरंत लड़ जाएगी, लेकिन एक साल बाद वो डोर भी ख़राब हो जाएगी। ये है निज़ाम का C28, ये आप देख लीजिए, ये निज़ाम का C28 ये सात रील बचा हुआ है। इसकी धार की बात करें तो दोस्तों ये बल खुला है और ये लच्छी पे है C28। इसका भी रेट काफ़ी कम है अकॉर्डिंग टू इसके। ये छः रील में है, अदनान अली का और Ykc का दोनों छः रील में है। इन छः रील का प्राइस, और ये दस में था, ये दस रील में था, ठीक है दोस्तों, बराबर है, मैं गारंटी कह रहा हूँ। Ykc से तो कम ही पड़ेंगे, इसका भी और इसका भी। और इन दोनों का रिजल्ट, निज़ाम का इसका नईम वाले का, आप भूल जाओगे इन दोनों को, मैं इस बात की गारंटी दे रहा हूँ। देखिए बहुत सारे यूट्यूबर हैं जिन्होंने रिव्यू किए हैं, पर दोस्तों रिव्यू से नहीं पता चलता। मैं रिव्यू देता हूँ जब उस चीज़ को मैं लड़ा के देखता हूँ, क्योंकि पहले मैं भी आप लोगों की तरह ही था, मंगा लेता था देख के वीडियो। तो आप लोग अपने पैसे खर्च करते तो कोई अच्छी सी चीज़ ले, ढंग की चीज़ लो, ठीक है दोस्तों। आपको कभी बाद में पछताना हो कि उसकी वीडियो देखी थी यार, माल बेकार निकला ठीक है दोस्तों। अब बात करते हैं इसकी धार और इसकी धार में। ये दोस्तों गर्मी के मौसम में बहुत बेहतरीन लड़ा है, ठीक है। ये सर्दी में शायद इनमें से कोई भी नहीं लड़ सकता C28। मैं क्यों नहीं लड़ सकता वो बता देता हूँ। ये दोस्तों स्मूथ और शार्प है, ठीक है। सर्दी में चाहिए C28 बिल्कुल कांटेदार डोर, बहुत ही कांटेदार चाहिए, वो भी आएगी जल्द, मैं आपको दिखाऊंगा, ठीक है दोस्तों। ये सिर्फ स्मूथ और शार्प है। इन दोनों अगर आप अदनान अली के फ़ैन हैं या Ykc के फ़ैन हैं तो अलग बात है दोस्तों, लेकिन जो पहले क्वालिटी आती थी Ykc की वो ज़बरदस्त थी, लेकिन अब वो क्वालिटी नहीं आ रही है, ठीक है। अब ये अदनान अली का है, ये उस टाइम पे बनवाया था जब अदनान अली का ज़्यादा इतना नाम नहीं था दोस्तों, तो उस टाइम का ये C28 है दोस्तों, बहुत बेहतरीन लड़ता है, ठीक है। रिजल्ट भी इसके आज भी धार देखिए दोस्तों, बहुत बेहतरीन है, कहीं से कुछ नहीं, कहीं से वाइटपन नहीं पूरे मांझे में, ठीक है। और ये देखिए Ykc का हर जगह से वाइट स्पॉट कैसे आ रखे हैं, ये देख लीजिए, ठीक है। ये निज़ाम का है C28, कहीं भी वाइट स्पॉट नहीं है, पूरी बल खुली डोर है, बेहतरीन धार के साथ है। ये, ये भी देखिए दोस्तों C28 है, बेहतरीन धार के साथ। और मैं बता देता हूँ निज़ाम का और इस वाले C28 का फ़ायदा क्या है। ये अदनान अली से और Ykc से बहुत बारीक है दोस्तों, इन दोनों से बहुत बारीक है ये डोर, ठीक है। तो आपको पता ही है, बारीक मिल गई आपको और मजबूत मिल गई। ये 8400 से भी ज़्यादा मजबूत होता है C28, ठीक है दोस्तों। 8400 C28 से थोड़ा कमज़ोर होता है, ठीक है। अगर आप गर्मी के मौसम में लड़ाने के लिए ले रहे हैं C28, तो आप इनमें से चॉइस कर लीजिएगा, आपको अच्छे रेट में अच्छा मांझा मिलेगा दोस्तों, इस बात की गारंटी है, ठीक है। महंगे ब्रांड के चक्कर में महंगा भी अगर चाहो तो मिल जाएगा, पर उस जैसी भी अगर आपको महंगे जैसी क्वालिटी चाहिए तो दोस्तों इन पे जाइएगा, इन पे जाइएगा। मैं निज़ाम का भी नंबर दिखा देता हूँ, अगर आपने नहीं देखा तो ये देख लीजिए। ये निज़ाम और नाजिर दोनों भाई है, ठीक है। ये देख लीजिए आप, eight zero seven seven three four four one zero four, ठीक है दोस्तों। ये इनकी पर्ची पे भी है। बहुत बेहतरीन मांझा बनाते दोस्तों, कम रेट में अच्छा मांझा बना के देंगे। अदनान अली का भी अगर आप फ़ैन हैं तो इनका भी नंबर ये रहा, ठीक है। ये इनका 24 कैरेट तिलस्मी मांझा था जो इनका सबसे टॉप है, ठीक है। मांझे की कमी तो कुछ नहीं है मांझे में भी दोस्तों, पर अदनान अली के में जैसे मैं क्या है Ykc से तो मुझे को अच्छा लगा इसका। ये देखिए रगड़ने पे कितना क्या है अभी भी। इनकी बात बता देता हूँ कि ये देखिए अभी भी कड़क डोर है और पूरा मांझा चटकता नहीं है। ये देखिए मैंने कितना रगड़ा है, और ये देखिए कितने वाइट स्पॉट मिले हैं, आप मेरे को खुद बता दीजिएगा दोस्तों। वाइट स्पॉट क्यों नहीं दिखते मैं वो ही बता देता हूँ। ये दोस्तों लच्छी पे है, सेम कलर की लच्छी है इसके अंदर, इसलिए इसमें वाइट स्पॉट नहीं मिलेंगे। ये भी दोस्तों सेम कलर की लच्छी पे है, ठीक है। ये 10 रील बचा हुआ है, ये भी बहुत बेहतरीन लड़ा था, ठीक है। ये देख लीजिए, इसकी भी मांझे की दिखा देता हूँ। ये देखिए धारदार है बिल्कुल बाहर, बेहतरीन, ठीक है। ये देखिए मसाला रगड़ने पे भी कितना उतरा आप देख लीजिए। ये भी लच्छी पे है, सेम कलर की, इसलिए अब दोबारा दिखा देता हूँ इनका नंबर, ये देख लीजिए। मुरादाबाद के मेकर है, बहुत अच्छे मेकर है दोस्तों ये भी, ठीक है। और कि, किसी भाई को कुछ जानकारी चाहिए तो मुझे कमेंट कर सकता है दोस्तों। और दोस्तों जितना हो इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, अपने यार दोस्तों में भेजिएगा ताकि उनको अच्छी नॉलेज मिल सके, ठीक है दोस्तों। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा दोस्तों। आपके एक सब्सक्राइबर से काफ़ी मोटिवेशन मिलता है हमें भी, और आगे और वीडियो अच्छी अच्छी लाने की मैं कोशिश करूँ आप लोगों के लिए और बेहतरीन, ठीक है दोस्तों। आज इतना ही, बाय। अगर आप बोलोगे तो मैं C28 में और नो तार में भी कंपैरिजन दे दूंगा, नो कोड में, क्योंकि मेरे पास नो तार का पांडा भी है, Ykc का है, उसका भी रिजल्ट अच्छा रहा था। कोई भी आप ये मांझे मैं क्यों ले रहा हूँ दोस्तों, ये भी बता देता हूँ। आप मांझा हमेशा वो ले जो केमिकल का ना बना हो, ठीक है दोस्तों, वही मांझा अच्छा रहेगा और उसको थोड़ा रख के लड़ाना है तभी अच्छा रिजल्ट दे पाएगा, ठीक है दोस्तों। बाय, thank you.